हेलो दोस्तों, आज की दूसरी वीडियो में आपका आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन। इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री ये आप लोग होमवर्क में करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, कह रहा है कि if three whole two by seven litre milk of is required in a day for making tea. Tea बनाने में, चाय बनाने में एक दिन में three whole two by seven litre milk की ज़रूरत पड़ती है और two whole one by three litre milk for making coffee and office. किसी ऑफिस में three whole two by seven litre milk चाय बनाने में लगता है एक दिन में और two whole one by three litre coffee बनाने में लगता है। कह रहा है then how much milk is required in a day, total milk पूछ रहा है। तो क्या करेंगे हम, three whole two by seven litre milk और two whole one by three litre milk, यानी जो चाय बनाने में दूध लग रहा है और जो कॉफ़ी बनाने में दूध लग रहा है, इसका सम कर देंगे। फिर दोनों को ऐड करके हम लोग जितना टोटल मिल्क आएगा उसको निकाल लेंगे। तो ये भी क्वेश्चन आप लोग होमवर्क में करेंगे। फिर पांचवा क्वेश्चन कह रहा है इन ए फेयर, किसी मेले में Sameer spend nine by five of his pocket money. Sameer जो है अपने पॉकेट मनी का नाइन बाई फाइव खर्च करता है and her sister Sunidhi spend seven by four of her pocket money, और उसकी बहन सुनिधि सेवन बाई फोर अपने पॉकेट मनी का खर्च करती है। कह रहा है who spend more and by what fraction, कौन ज़्यादा खर्च करता है और कितना। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन में नाइन बाई फाइव और सेवन बाई फोर दिया है, फ्रैक्शन है हमारा नाइन बाई फाइव और सेवन बाई फोर। तो हम लोग नाइन बाई फाइव और सेवन बाई फोर का कंपैरिजन करेंगे। कंपैरिजन करेंगे, देखेंगे कि इसमें से ग्रेटर कौन है। तो देखिए आप अगर कंपैरिजन करेंगे तो ये देखिए एल दोनों का डिनोमिनेटर सेम नहीं है, यानी अनलाइक फ्रैक्शन है। इनका कंपैरिजन करने के लिए हम लोग पहले इनके डिनोमिनेटर्स को इक्वल करेंगे। डिनोमिनेटर को इक्वल किस तरीके से करेंगे, डिनोमिने इनके डिनोमिनेटर्स फाइव और फोर का हम लोग एलसीएम करेंगे, जो एलसीएम आएगा उसी के रूप में हम लोग इनके डिनोमिनेटर को बनाएंगे। तो देखिए फाइव और फोर का एलसीएम जब करेंगे तो आएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी आ गया। अब इसके भी डिनोमिनेटर को ट्वेंटी बनाना है, इसके भी डिनोमिनेटर को ट्वेंटी बनाना है। तो यहाँ फाइव है, फाइव का डिनोमिनेटर ट्वेंटी बनाने के लिए फाइव में फोर से मल्टीप्लाई, यानी फोर से ऊपर भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स अपान में ट्वेंटी, थर्टी सिक्स अपान में ट्वेंटी, और ये यहाँ पे हो जाएगा फोर इंटू फाइव, यानी फाइव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई थर्टी फाइव अपान में ट्वेंटी। तो ये नाइन बाई फाइव चेंज हो गया थर्टी सिक्स अपान में ट्वेंटी, और सेवन बाई फोर चेंज हो गया थर्टी फाइव अपान में ट्वेंटी। तो थर्टी सिक्स अपान में ट्वेंटी और थर्टी फाइव अपान में ट्वेंटी, थर्टी सिक्स और थर्टी फाइव में कौन बड़ा है, थर्टी सिक्स बड़ा है, यानी नाइन बाई फाइव वाला फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा सेवन बाई फोर से, यानी समीर जो है ज़्यादा पैसा खर्च कर रहा है, अपने पॉकेट मनी का ज़्यादा भाग खर्च रहा है, यानी ना समीर ज़्यादा खर्चा करेगा। पूछ रहा है कितना ज़्यादा खर्च करेगा, तो हम लोग नाइन बाई फाइव से सेवन बाई फोर को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा वन अपॉइंट ट्वेंटी, यानी समीर जो है अपनी बहन सुनिधि से वन बाई ट्वेंटी फ्रैक्शन ज़्यादा खर्च कर रहा है, अपने पैसे का वन बाई ट्वेंटी भाग ज़्यादा खर्च कर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आइए साथ ही में हम लोग Comprehensive exercise भी देखेंगे। कह रहे हैं write the next three equivalent fraction of the following, इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखना है, तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको निकालना क्लास में बताया गया है, तो आप पहला क्वेश्चन होमवर्क करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे क्वेश्चन में सिंप्लीफाई करना है, सारे क्वेश्चन आपको बताए गए हैं। तीसरा भी रिड्यूस फॉर्म का रिड्यूस करना है, यानी सिंपलेस्ट फॉर्म या स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। चौथे में असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। पांचवा भी असेंडिंग डिसेंडिंग, पांचवा डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो one two three four five, उसके साथ ही सिक्स, सिक्स भी आपको नंबर लाइन पे लिख, फ्रैक्शन को लिखना बताया गया है, यानी वन से लेकर सिक्स तक होमवर्क हो जाएगा। सातवां देखिए कह रहा है Mehar score sixty marks out of one thirty five. Mehar जो है एक सौ पैंतीस में से वन थर्टी फाइव में से साठ मार्क लाती है। Anahad score two by five of the maximum marks, और अनहाद जो है मैक्सिमम मार्क्स का टू बाई फाइव स्कोर करती है। Who has scored fewer marks, यानी who has scored fewer marks का मतलब कौन, देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कौन कम मार्क्स ला रहा है, तो देखिए मेहर जो है वन थर्टी फाइव में सिक्सटी मार्क्स ला रही है, Anahad two by five of the maximum marks, Anahad maximum marks यानी one thirty five, maximum marks, marks कितना है वन थर्टी फाइव है, वन थर्टी फाइव का टू बाई फाइव स्कोर कर रही है, तो अनहाद का स्कोर क्या हो जाएगा two by five into one thirty five, two by five into one thirty five, तो आ जाएगा यहाँ से फाइव से वन थर्टी फाइव को कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा, ट्वेंटी सेवन इंटू टू यानी ये अनहाद का स्कोर आएगा फिफ्टी फोर, और मेहर का स्कोर कितना है सिक्सटी, सिक्सटी और फिफ्टी फोर में कौन ग्रेटर है, सिक्सटी ग्रेटर है, यानी मेहर जो है ज़्यादा स्कोर करती है, अनहाद कम स्कोर करती है, यानी कह रहा है who has scored fewer marks, तो अनहाद स्कोर्ड फ्यूअर मार्क्स। सातवां क्वेश्चन देखिए, देखो दोस्तों मेहर का स्कोर 135 में 60 है और अनाहत का स्कोर मैक्सिमम मार्क्स जो कि 135 है वो कितना है two by five of the maximum marks, maximum marks 135 है, तो यहाँ से कैंसिल करेंगे तो 27 आएगा, 27 टू जा फिफ्टी फोर। अब देखिए 54 जो है 60 से कम है, इसलिए अनाहत का स्कोर कम है। इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं।
इसके बाद वाला क्वेश्चन आपको पिछली एक्सरसाइज में कराया गया है। इस क्वेश्चन में है कि Ahalya has bought three metre cloth. Ahalya जो है तीन मीटर कपड़ा खरीदती है। She gave one by four metre, one by four by five, one whole four by five metre of the cloth to her sister. वह अपनी बहन को one whole four by five metre of the cloth, कपड़े का one by one whole four by five metre अपनी बहन को देती है। How much cloth is left with her, उसके पास कितना कपड़ा बचा। तो length of cloth left with Ahalya, Ahalya के पास कितना कपड़ा बचा, ये क्या करेंगे हम लोग, कपड़े की टोटल लंबाई से जितना कपड़ा दे रही है उसको माइनस कर देंगे। तो three minus one whole four by five यहाँ आएगा, फाइव वन जा फाइव और फोर नाइन बाई फाइव। अब यहाँ हो जाएगा फाइव थ्री या fifteen minus nine upon five यानी सिक्स अपान फाइव यानी one whole one by five metre कपड़ा अहिल्या के पास बचा। नौवें क्वेश्चन में देखिए कह रहा है a brick weights three whole two by three K G. एक ईंट है जिसकी, जिसका भार three whole two by three K G है और एक स्टोन है one whole two by five K G lighter than the brick. Stone जो है one whole two by five K G हल्का है ब्रिक से, यानी brick one whole two by five K G भारी है स्टोन से। पूछ रहा है find the weight of the stone, तो वेट ऑफ द स्टोन हम लोग फाइंड करेंगे कैसे, ब्रिक के वेट में से ये one whole two by five घटा देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे हम लोग, तो इससे हमको स्टोन का वेट मिल जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोग होमवर्क में करेंगे। दसवां क्वेश्चन है, कह रहा है Monika gave five अपा five upon fourteen of her stamp collection to Jaya and three upon eleven to Meenakshi, what fraction of the stamp is left with her. अब मोनिका के पास स्टैम्प कलेक्शन का कितना फ्रैक्शन बचा। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन में हम लोग सपोज करेंगे कि मोनिका के द्वारा कितने यक्स स्टैम्प कलेक्ट किया गया, यानी मोनिका के पास स्टैम्प का कलेक्शन कितना है, एक्स है। अब मोनिका ने उसी यक्स का फाइव बाई फोर्टीन जया को दे दिया, five by fourteen of x, तो ये हो जाएगा फाइव एक्स बाई फोर्टीन, ठीक। मोनिका ने उसी यक्स का जितना उसके पास कलेक्शन था स्टैम्प का, उसमें उसका थ्री बाई इलेवन मीनाक्षी को दिया, तो three by eleven of x यानी थ्री एक्स बाई इलेवन, ठीक। अब पूछ रहा है स्टैम्प का कितना फ्रैक्शन मोनिका के पास बचा, स्टैम्प का कितना फ्रैक्शन मोनिका के पास बचा, इसके लिए हम क्या करेंगे कि टोटल स्टैम्प में से जितना जया को दिया और जितना मीनाक्षी को दिया उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक। अब यहाँ देखिए फोर्टीन और इलेवन का एलसीएम हो जाएगा one forty, one fifty four, यहाँ नीचे कुछ नहीं तो नीचे वन है, ठीक। तो वन का टेबल वन फिफ्टी फोर बार पढ़ेंगे तो फिर वन फिफ्टी फोर आएगा, तो वन फिफ्टी फोर से एक्स में मल्टीप्लाई होकर वन फिफ्टी फोर एक्स हो गया। फोर्टीन का टेबल हम लोग इलेवन बार पढ़ेंगे तो आएगा वन फिफ्टी फोर, तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव एक्स। इलेवन का टेबल फोर्टीन बार पढ़ोगे तो आएगा वन फिफ्टी फोर, तो फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू एक्स। अब माइनस और जब माइनस रहता है तो ऐड होता है, तो माइनस नाइन्टी सेवन एक्स आया है। अब हम वन फिफ्टी फोर एक्स में से नाइन्टी सेवन एक्स को सब्ट्रैक्ट कर दें तो fifty seven upon one fifty four x आया, यानी और एक्स क्या है, टोटल स्टैम्प कलेक्शन है, यानी कितना फ्रैक्शन बचा fifty seven upon one fifty four of total stamp collection, ये हमारे पास, ये मोनिका के पास बचेगा, ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए इलेवन क्वेश्चन कह रहा है Samira painted eight by eleven of the wall. Samira किसी वाल का एट बाई इलेवन पेंट करती है और Ramaya painted one by six of the wall, उसी वाल का वन बाई सिक्स पेंट करती है। कह रहा है what fraction of the wall was painted by them, उन दोनों के द्वारा वाल का कितना फ्रैक्शन पेंट किया, तो क्या करेंगे, समीरा द्वारा जितना पेंट किया गया और रमाया द्वारा जितना पेंट किया गया दोनों को ऐड कर देंगे, यानी एट बाई इलेवन और वन बाई सिक्स को हम लोग ऐड कर, ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा इलेवन और सिक्स का एलसीएम हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, एट सिक्स जा फोर्टी एट, सिक्स इलेवन जा सिक्सटी सिक्स, तो वन का टेबल इलेवन में पढ़ेंगे तो आएगा इलेवन, यानी ये हो जाएगा फोर्टी एट प्लस इलेवन अपान में सिक्सटी सिक्स, यानी फिफ्टी नाइन अपान में sixty six fraction of the wall उन दोनों के द्वारा पेंट किया गया। और ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछले एक्सरसाइज में करा रख, करा रखा है, इसलिए इलेवन ट्वेल्व क्वेश्चन भी होमवर्क हो जाएगा। इस तरीके से ये फ्रैक्शन वाला चैप्टर हमारा ख़त्म होता है। Thank you.